लड़की जब शादी करके ससुराल जाती है तो उसे बहुत एडजस्ट करना पड़ता है, क्योंकि उसकी पसंद अपने ससुराल वालों से काफी अलग होती है। पर लड़की फिर भी ससुराल जाने के बाद इस बात का हमेशा ख्याल रखती है कि कभी उसके सास ससुर को उसकी वजह से कोई परेशानी ना हो। पर जितना बहू अपने ससुराल वालों के बारे में सोचती है, क्या उतना ही ससुराल वाले भी बहू के बारे में सोचते हैं? ये कहानी है कीर्ति की, जिसने ससुराल आते ही सभी घर वालों का दिल जीत लिया था।
अरे वाह मीना, घर में खाने की बहुत अच्छी खुशबू आ रही है।
हाँ हाँ, बहू तो कुछ भी बनाए, आपको तो खुशबू ही आती है। अभी तक पूरा खाना बना भी नहीं और आपकी नाक पर खुशबू भी चढ़ गई।
मीना, कभी तो खुश हो जाया करो, हमेशा मुंह चढ़ाकर रहती है।
अरे मुंह तो बनेगा ही ना मेरा। मैंने सोचा था मेरे घर में भी बहू आएगी, रोज रोज नए नए तरह के पकवान बनाकर मुझे खिलाएगी, पर मेरी बहू को तो रोटी सब्जी के अलावा कुछ आता ही नहीं है बनाना। अरे औरों की बहू को देखो, छप्पन भोग आते हैं बनाने।
मीना जानबूझकर सारी बातें तेज तेज बोल रही थी ताकि कीर्ति तक उसकी बातें पहुंच सके। अपनी सास की बातें सुनकर कीर्ति को थोड़ा बुरा लगता है, पर वो अपनी इस कमी को सुधारने की कोशिश करती है और YouTube पर खाने के नए-नए तरीके देखती है और घर में बनाने की कोशिश करती है। माँ को हमेशा मेरे खाने से शिकायत थी, भगवान जी मेरा साथ देना, आज पहली बार मैं चिली paneer बना रही हूँ, पर माँ को एक बार बता देती हूँ, वैसे भी घर में paneer नहीं है, माँ को बता दूंगी तो वो paneer भी मंगवा देंगी। कीर्ति अपनी सास के पास जाती है और पनीर की सब्जी बनाने के लिए परमिशन लेती है, पर पनीर का नाम सुनते ही मीना का मुंह बन जाता है और मुंह बनाते हुए कीर्ति से कहती है,
हम्म, अरे नहीं नहीं, paneer ना बहुत महंगा हो गया है बहू, फिर किसी दिन तू चिली paneer बना लेना। एक काम कर, आज ना मशरूम की सब्जी बना ले, और हाँ मसाले वाली बनाना।
मशरूम? ठीक है माँ, पर मुझे तो मशरूम की सब्जी आती ही नहीं बनानी। कोई बात नहीं, माँ का मशरूम खाने का मन है तो एक काम करती हूँ, जैसे YouTube से पनीर की सब्जी बनाना सीखी है ना, इसी तरह से मशरूम की सीख लेती हूँ। क्या पता माँ को उनका मनपसंद खाना बना दूँ तो शायद उनकी नाराजगी थोड़ी कम हो जाए। कीर्ति से पूरा परिवार खुश था सिवाय मीना के, इसलिए कीर्ति हर समय अपनी सास को खुश करने में लगी रहती और वही बनाती जो मीना कहती। अब इसी तरह से कुछ दिन बीत जाते हैं और कीर्ति का दिल करता है कि आज वो पनीर की सब्जी बनाए। जो रेसिपी उसने देखी थी वही, इसलिए कीर्ति एक बार फिर अपनी सास से कहती है, माँ आज ना अंकित जी का प्रमोशन हो गया है, कितनी खुशी की बात है ना।
हाँ बहू, खुशी की तो बात है। अरे मैं तो चाहती हूँ कि मेरा बेटा इसी तरह दिन दुगनी और रात चौगनी तरक्की करता रहे।
अच्छा माँ, मैं क्या कह रही थी कि आज बहुत खुशी वाला दिन है ना, और कितना टाइम हो गया है घर में कभी पनीर की सब्जी नहीं बनी, तो मैं क्या कह रही थी कि मेरा ना बहुत मन कर रहा है पनीर की सब्जी खाने का, तो आज क्या मैं पनीर की सब्जी बना लूं?
अरे नहीं नहीं बहू, इतनी खुशी के मौके पर पनीर क्यों बनाना, तू कुछ साउथ इंडियन बना और कुछ इटालियन बनाने की कोशिश कर। मुझे उम्मीद है तू हर तरह का खाना बनाना सीख जाएगी।
ठीक है माँ। बेचारी कीर्ति आज अपनी सास से खुलकर बोलती है कि उसका पनीर की सब्जी खाने का दिल है, पर मीना को इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता। वो अपनी फरमाइश कीर्ति के सामने रख देती है। बेचारी कीर्ति अपनी सास की इज्जत करती है और अपना मन मार लेती है। अब इसी तरह से कुछ दिन बीत जाते हैं और देखते ही देखते किशन रिटायर हो जाता है। एक बार फिर कीर्ति के पास खुशी का मौका था और वो अपनी सास से अपनी इच्छा जाहिर करती है। माँ, आज पापा जी रिटायर हो गए हैं, क्या इस खुशी के मौके पर आज पनीर की सब्जी बना लूं? वैसे भी ना मैंने काफी समय से पनीर की सब्जी नहीं खाई, मेरा काफी मन कर रहा है।
अरे बहू, तू हमेशा तो अपनी पसंद का खाना बनाती है, आज तो तेरे ससुर जी के लिए खुशी का मौका है, कम से कम आज के दिन तो उनकी पसंद का खाना बना। और तू तो जानती है ना तेरे ससुर जी को पनीर पसंद नहीं है।
ठीक है माँ, समझ गई, आज भी पनीर नहीं बनेगा। अपनी सास की बात सुनकर आज कीर्ति बहुत उदास हो जाती है और उस दिन के बाद फिर कभी भी कीर्ति अपनी सास के सामने अपनी इच्छा जाहिर नहीं करती। ऐसे ही एक दिन कीर्ति अपनी सास के लिए फ्राइड राइस बना रही थी, तभी मीना के पास उसकी बेटी पारुल का फोन आता है, जो अपनी माँ से अपने ससुराल वालों की शिकायत कर रही थी। माँ, ये कैसे घर में तुमने मेरी शादी कर दी है, यहाँ आकर तो मुझे हर दिन हर पल मुझे अपनी इच्छाओं को मारना पड़ता है, सिर्फ उनकी खुशियों के लिए।
अरे ऐसा भी क्या हो गया मेरी बेटी के साथ, क्या कर दिया तेरे ससुराल वालों ने? मुझे बता, तेरे ससुराल वालों को तो मैं सीधा करूंगी।
अरे तुम क्या सीधा करोगी, मेरी जिंदगी खराब हो गई है इस घर में, मेरी पसंद का कुछ भी नहीं बनता है यहाँ पे, यहाँ तक कि ये लोग मुझे मेरी पसंद का खाना भी नहीं खाने देते, कुछ भी बोलो तो मेरी खड़ूस सास सौ बहाने बना देती है।
अरे ये क्या बात हुई, तेरे ससुराल वाले तो सच में बड़े निकम्मे और कंजूस हैं, जो तुझे तेरी पसंद का खाना भी नहीं खाने देते।
अरे तू एक काम कर मेरा बच्चा, कुछ दिन के लिए यहाँ आ जा, और जब यहाँ से जाएगी ना तो चार दिन तक अपने घर वालों को खाना मत देना, फिर उनको अकल आएगी कि बहू की इज्जत करना कितना जरूरी है, फिर देखना तेरी ही मर्जी का खाना बनेगा। हाँ।
हाँ माँ, तुम बिल्कुल सही कह रही हो, अब ना मुझे अपनी उंगली टेढ़ी ही करनी पड़ेगी। अच्छा माँ, मैं फोन रखती हूँ। इतना बोलकर पारुल फोन रख देती है, पर ये सारी बातें रसोई में खड़ी कीर्ति सुन लेती है, पर फिर भी कीर्ति अनजान बनने की कोशिश करती है और अपनी सास को खाना देते हुए कहती है, क्या हुआ माँ, ननद जी ठीक तो है ना ससुराल में?
क्या खाक ठीक है? अरे पता नहीं कैसे घर में मेरी बेटी की शादी हो गई है, ऐसे कंजूस ससुराल वाले हैं उसके, मेरी बेटी को उसकी पसंद का खाना भी नहीं खाने देते। इतने दिन से मेरी बेटी पिज्जा की रट लगाए है, पर मजाल है उसके घर में पिज्जा आया हो। अरे मैंने तो सिखा दिया है उसे कि चार दिन तक घर वालों को खाना मत देना, अपने आप ही अकल ठिकाने आ जाएगी। और अगर फिर भी नहीं सुधरे तो तू यहाँ आ जाना, कुछ दिन जब खुद सास बुढ़ापे में खाना बनाएगी तो सब अकल ठिकाने आ जाएगी।
हाँ माँ, आप बिल्कुल सही कह रही हैं, जब घी सीधी उंगली से ना निकले तो उंगली टेढ़ी ही करनी पड़ती है। आपने बिल्कुल सही सिखाया है अपनी बेटी को। लीजिए खाना खा लीजिए। हम्म, अब क्या था, कीर्ति की सास ही उसे आइडिया दे देती है, जिसके बाद कीर्ति भी अपने ससुराल वालों को चार दिन तक खाना नहीं देती और मीना को खुद ही खाना बनाना पड़ता है। आखिरकार जब पांचवें दिन जब कीर्ति अपने सास के हाथ का बनाया हुआ खाना खाने के लिए परिवार वालों के साथ बैठती है तो मीना के सब्र का बांध टूट जाता है और वो पूरे घर वालों के सामने कीर्ति को सुनाने लगती है।
अरे पता नहीं कैसी बहू मिली है मुझे, बेशर्मी की भी हद होती है। अरे बहू, तुझसे खाना तो बनाया नहीं जाता, मुझ बुढ़िया से खाना बनवाकर तू रोज खा कैसे लेती है?
माँ, मैंने हमेशा आपकी पसंद का खाना बनाया है और मैं चाहती हूँ कि आप हमेशा खुश रहें, पर आप नहीं चाहती कि मैं खुश रहूं। जब बात अपनी बेटी पर आई तो आपने उन्हें सीख दी कि ससुराल वालों को चार दिन तक खाना बनाकर मत देना। बस वही सीख मैंने भी अपना ली है, क्योंकि आप भी तो वही कर रही हैं ना मेरे साथ, जो ननद जी की सास उनके साथ कर रही हैं।
क्या हुआ बहू, तुम ऐसी बातें क्यों बोल रही हो? मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा कि क्या हो रहा है घर में। मीना, क्या हो रहा है ये सब?
किशन के पूछने पर भी कीर्ति कुछ नहीं बोलती और वहां से चली जाती है, जिसके बाद मीना अपने पति के सवालों का जवाब देती है।
अरे मुझे समझ आ गया है, कमी मेरी ही है।
अगर तुम्हें सब पता है और तुम्हें पता है कि गलती तुम्हारी है तो अपनी गलती को सुधारो।
कीर्ति की बातें सुनकर किशन को कुछ समझ नहीं आता, पर मीना सब समझ जाती है कि उसकी बहू क्या कहना चाहती है।
अगले दिन अपनी इस हरकत के लिए कीर्ति अपनी सास से माफी मांगती है। कल रात के लिए मुझे माफ कर दीजिए माँ, अब से पहले की तरह मैं ही रसोई संभालूंगी। मुझे बता दीजिए क्या बनाऊं?
बहू, तुझे paneer बहुत पसंद है ना, और बहुत दिन से तेरा मन भी कर रहा था। एक काम कर, आज तू ना पनीर की सब्जी ही बना ले और अपनी सास को माफ कर दे बेटा।
नहीं नहीं माँ, आप ऐसा मत बोलिए। आपको आपकी गलती का एहसास करवाने के चक्कर में मैं भी कुछ ज्यादा ही हद पार कर गई थी।
अरे नहीं बहू, तूने बिल्कुल सही किया, तेरा ये करना जरूरी था। मुझे अपनी बेटी का दुख नजर आ गया पर बहू का नहीं। जिस तरह मुझे पता चला कि मेरी बेटी को उसकी पसंद का खाना नहीं खाने दिया जा रहा है, उसी तरह जब तेरे घर वालों को ये बात पता चलेगी तो वो क्या सोचेंगे हमारे बारे में। अब से इस घर में सभी का ख्याल रखा जाएगा और खास करके तेरा, क्योंकि तू कितना ख्याल रखती है हम सबका।
इतना बोलकर मीना अपने दोनों हाथ जोड़कर अपनी बहू से माफी मांगती है, पर कीर्ति सारी पुरानी बातें भूल जाती है और अपनी सास को गले लगा लेती है, जिसके बाद कीर्ति के ससुराल वाले भी कीर्ति का उतना ही ख्याल रखते हैं जितना कीर्ति अपने ससुराल वालों का रखती है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसी लगी आपको मेरी ये कहानी? मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे वाले बेल आइकन को दबाकर सब्सक्राइब कर लें। तो मिलती हूँ मैं आप सभी से फिर एक नई कहानी के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखिए। बाय बाय दोस्तों।